ये दो पावर स्टेशन हैं, उसमें से एक पावर स्टेशन तलबल में और बुसरा पावर स्टेशन भधौरा में हैं और नोनों 232 के पावर स्टेशन चालू हालत में हैं 132 PVA के कुल साथ पावर स्टेशन है जिसमें से अंधों कुछ होड़कर शेश अभी सभी चादू हालत में है शेश 33 बटा 11 के जो सबस्टेशन हैं कुल सत्तर है इसमें महाराज रंज और रौजा कुछ होड़कर कल जिन आंक 18 मार्च तक सभी चादू हालत में करा दिये गए लेकिन कल रात को जर्बद में आंधी तूपान और चिर्पुट भारिश की भटनाय हुई जिसके कारण 30 सबस्टेशन पर प्रफावित हो गये अभी 40 सबस्टेशन चादू हालत में है शेश पर विद्यूत आपूर्ट की सुरूशित पिराने के लिए हमारे अधिकारी प् हमारे जनपर में कुल 26 प्राइविट फर्म से 280 SSO और टेक्निकल पैन पावर लगाए गए है इसमें भारत एंटरप्राइज जो में मुख्य संस्था है जो संविदा पे कर्मी राइन मैं उपलब किराती है और SSO उपलब किराती है उसमें से 70 SSO और अन्या 25 पर में जो ञुकि रैगुलिर लाइन मैं जो समझते हैं वो सभी लाइन मैं पर नैप्रेडी प्र लेकी तेमिन ऊंपलब करता है लोकर लेवा हम वे एंटल कर रहे हैं अभी तक जो प्रवटन कारवाई हुई है या जो विदिक कारवाई हुई है उनमें खुल 20 कविशं के विरूद हम लोगों ने बारा थानों पर इफायार दर्ज कराये हैं, जो इस भारत एंटर्प्राइजस कंपनी के संविधा कार्मिक थे, और उनको बताने पर भी डूटी पर नहीं आए, उनके विरुद इफायार कराई गई है, और इसमें से आट SSO हैं, और लाइन मैं है पारा, और इस स संस्था के जो GM है, महा प्रबंधक और जो चन्पद में संस्था के सुपरवाइजर है, इन दोनों के विरुद भी एसमा के खानून के तहत, अधिमियम के तहत कारवाई की गई है, उनके विरुद इफायार दर्ज कराई गई है, ये सभी लोग जो हैं, इनके काफी लोगो के मुबाइल फोन भी बंध हैं और अपने स्थानिय पते पे उपलब्द नहीं है, इनको ढूंडने के लिए दविश डाली जा रही है, ताकि इनको इनको पर कारवाई की जाए, इनको मोटिवेट किया जाए कि ये काम पे आए, जल्बत के लोगों की समस्या आएं और शिक उस गंटे करियाशील है और नगर में आपूर्थी के लिए, जो जल की आपूर्ती है, उसके लिए हमारे पास जनरेटर्स उपलब्द हैं, उस जनरेटर्स के माधियं से नौ जनरेटर्स हैं, इसमें चार फिक्स्ट हैं, पाँच मुबाइल हैं, इनको लगाकर के जगे-ज तो लोगों से फिले कि जब जनेरेटर उपलब हो उस दौरान अपने जो जला पूर्टियक आ रहे है वो कृपया आप लोग पूर्ण करा ले